हेलो फ्रेंड्स, आजो तबारी साथे शेर करीज नडियादनी फेमस धाड़ पूरी नी रेसिपी तो आ दाड़ पूरी नी दाढ रेगूलर दाड़ती थोड़ी अलगोई छे जेने ग्रेवी अने एक स्पेशियल मसाला साथे एक दम टेस्टी बनावमावे छे अने आ टेस्टी दाड़ साथे जहरे गर्मा गरम पूरी अने डुंगडियाने मट्चान उसलाडोई तो खावानी खुब बज मज़ा आवे छे तो जो तमे नडियाद में रहता होई अने तमे आ दाड़ पूरी टेस्ट करी होई अथ्वा तो जो तमे क्यारे दाड़ पूरी नव बनाए भी होई तो एक वार आ मसाला साथे तेने चोकस्ती ट्राइक करवा जेवी छे तेनो स्वाद एकदम ओरिजनल दाड़ पूरी जेवा आवे छे तो जालो रेसिपी शरू करिये दाड़ पूरी माटे साउथी पेला टेस्टी दाड़ बनावा मैं ये एक कप जेली चड़ानी दाड़ने थोड़ी वार माटे पलाड़ी दिदेली आती तो दाड़ पलाडवा थी तेनने कोक थदा एकदम ओचो समय लागे छे दाड़ एकदम सारी ते पलड़ी ने फुली गए छे तो देमार आहलू बद्धूज पाणी काड़ी लाइए आने तेने प्रेशर कूकर माँ एट करी देए तो दाड़ पूरी माँ दाड़ पुरी माँ दाड़ नो दाणो अखो रहे औने खाती वक्ते तेनो थोड़ो क्रंचा आवे तेरी तेज दाड़ने बफवा माँ आवे छे अई आपड़े प्रेशर कूकर माँ वधू पड़तु पाणी एट करी ने धाड़ने ओवर कूक नसी करवानी धाड़नो दाणो छुटो रहे से तोच तेनो दाड़ पुरी माँ एकदम सरस टेस्ट आउसे तो ये दाड़ माटेनो स्पेश्यल मसालो अने ग्रेवी नी तयारी करी लए ये अने हवे दाड़ माँ एट करवानो स्पेश्यल मसालो बन्नावा में ये एक मोटी चमचेटला सुका लिला धाणाली देलाच साथे धाणा थी अड़दू एटलेके एक चमचेटलो जीरू, एक चमचेटली लीली वरियारी, एक चमचेटला आखा मारी, अर्धी चमचेटला लविंग, अने में त्रण थी चार नंग चेटला थमाल पत्रली देलाच तेने हाथे थी तोड़ी ने एट करी देये, साथे बेथी त्रण ताजिना टुकडा, अने मसाला ना एकदम सरस कलर माटे में त्रण थी चार नंग जेटला सुका कश्मरी लाल मट चाली देलाच साथे एक नंग जेतलों चक्रा फूल, अने एक चमचितली एलची एट करी ने मसाला ने धीमा गैस पर बेथी त्रोण मिनिट माटे रोस्ट करी लाईये तो मसाला ने रोस्ट करवा थी ते एकदम फ्लेवर फूल बने चे, साथे आपड़ी मसाला नी सेल्फ लाइफ पन वधी जाये चे तो लगबग बे मिनिट माँ बद्धी जवस्ट एकदम सारी ते रोस्टे ने उपड़ थी थोड़ी गुल्डन ब्राउन थेगे चे तो गेसनी फ्लेम बंद करी दाईए औने तेने ठंडू करवा माटे प्लेट मा कैड़ी लाइए अने हवे मसाला थंडा थाए इटले तेने पीसवा माटे मिक्षर ज़ार मा एट करी दाईए अने तेने सारी ते ग्राइड करी लाइए तो बद्दी वसु ग्राइड थाए ने अपलो दाण मा एट करवानों स्पेश्यल मसालों तयार थेगे चे अने हवे दाणी ग्रेवी माटे में ये बे मीडियम सैज ना डुगडी ना रफली पीस करी ली देला चे तो बद्दी वसु ग्राइड थेगे चे अने हवे ग्रेवी मा एट करवा माटे में थोडो चड़ानों लोटी देलो चे तो घरमा रहेली आर इतनी मोटी चमची ना माप थी、 अने हवे तेमा थोडु थोडु पाणी एट करता जेmalे तेनी पतली पेस्ट बनावी लाइए तो दाड पूरी माँ दाड ना दाड आखा होई छे एटले चड़ाना लोटनी पेस्ट रेट करवा थी दाड ने एक बाइंडिंग मढचे साथे आपड़ रसो पन थिक थासे तो एक कप जटलू पाणी रेट करीने मैं आर इतनी पतली पेस्ट तयार करीली तेली छे तो फक्त पाचेज मिनिट मा आपड़ो स्पेशियल मसालों तयार थेग्यों छे आ मसाला साथे दाड बोवड टेस्टी बने छे यह दाड सीवाई तमें आ मसाला नू प्योग शाक के पची गरम मसाला तरेखे पण करी शाको छो साथे आपड़ा यह दूंगडियाने टमेटाने क्रश करीने तेनी पेस्ट तयार करेली छे डूंगडियाने टमेटाना जो टुकडा एट करचू तो धाडने बराबर टेक्षर नहीं मड़े आ पेस्टा थे दाडने एक ग्रेवी जेवू टेक्षर मड़े शाथे आपड़े चलाना लोटने एक पेस्ट तयार करेली छे चिनासी दाडना रसाने एक ठिकनेस मड़े अने दाडने एक कोटिंग पड़ मड़े तो धी जवस्तूनी तयारी थाई गई चे तो धाडने बर घारी लगिये अने हवे दाडने तयार करवा पेंड मा चार मोटी चमचलू तेल एट करी देए हवे गरम तेल मा आपड़ी वाटेली डुमडी नी पेस्ट ने एट करी देए अने मीडियम टू हाई गेस नी फ्लेम पर तेने सार रिते साथडी लगिये तो लगबग बेथी त्रौन मिनेट जेव थाई गियुचे अने पेस्ट एकदम सार रिते सत्राईने तेनी साइट्स माथी तेल छुटू पड़ी गियुचे तो लगबग त्रौन मिनेट जेव थाई गियुचे अने टामेट आनी पेस्ट एकदम सार रिते सत्राईने ग्रेवी नी साइट्स माथी तेल छुटू पड़ी गियुचे तो लगबग त्रौन मिनेट जेव थाई गियुचे तेना माटे एक मोटी चमचे लो कश्मीरी लालमर्चू पावडर एक मोटी चमचे लो धाणाजीरू पावडर अनी मियाई एक मोटी चमचे लो त्यार करेलो धाणनो मसालो लिदेलो छे आँ मसाला साथे दाण बोवर टेस्टी बने छे सदे मसाला सातरती वक्ते बड़े नहीं तेना माटे थोडु पाणी एटकरी देये औने मसालाने तेल मां सार रिचे सातरी लईये तो दाड एटकरता पहला मसालाने आरितना तेल मां सातर वाथी धाननो कलर औने टेस्ट एक दम बजार जो आवेचे तो लगबग बे मिनिट माज आपणा मसाला एक दम सारीते सतड़ाइने तेनी साइट्स माथी तेल छूटू पड़ी गयुँछे तो है तैयार करीली चड़ाना लोटनी पेस्ट ने एड करीने सारीते मिक्स करी लईये अने आवे ग्रेवी माँ एक बोईल आवा दईये थावड़ी ग्रेवी उकले चे तिया सुथी प्रेशर कूकर माँ दाडने चोईये तो बे विसल पची आपणा कूकर ठरी गयुछे हावे तेने खोली लईये तो दाड एक दम सारीते बफाई गये चे आधे थी दाडनों दाडनों दबावीये तो ते सारीते प्रेस थाय चे साय थे आरितनों अखो पण चे जो आ समय दाड थोड़ी पण काची लागती होये तो एक विसल वधू करी ले जो तो हावे उकडती ग्रेवी माँ दाडने एट करी दैये साथे रसो करवा माटे बेक अप जिटलू गरम पाणी एट करी देए अने पाणी पुर्तु थोड़ू मीठु एट करी ने विद्धी जवस्तुने मिक्स करी लईए अने हवे ग्रेवी साथे दाडने साथी आठ मिनिट माटे उकाडी लईए तो दाड ग्रेवी माँ जेम उकर्चे तेम ते एकदम फ्लेवरफुल बन्चे तो लगबग 8-9 मिनेट जेवु थाई गियो छे अने आपनी दाड एकदम सारी ते उकडी गई छे तयार थेली दाडनी कंसिस्टनसी जोईए तो दाड अने रसो आरी इतना एक दाड माँ पड़े छे मिनस से एकदम परफेक्ट छे तो अवे तयार थेली दाड माँ थोड़ो लिम्बुनो रस एट करी दईए साथे थोड़ा कोथमीना पान एटकरी ने बदीज वस्तुने मिक्स करी लगिया तो एक वार चोकस्ती ट्राइ करवाजे भी अपड़ी टेस्टी दाड तयार थेगे छे छे ने बनावी एकदम साली तो परफेक्ट ग्रेवी अन्ने मसाला साथे अपड़ी एकदम टेस्टी दाड तयार थेगे छे तो दाड साथे खानी मज़ा आते वी पूरी बनावी लगिये हावे पूरी नो लोट बंधवा माटे मैं एक वाटकी जिटलो मिन्दानों लोटली देलो छे साथे तेटलाज प्रमाण मा एलेके एक वाटकी जिटलो गवनों लोटली देलो छे तो मैं एलोट मा मिन्दाने गवनों माप सर्खुराखेलू छे साथे स्वातप्रण मीठ हू अने पूरी नो तड़ती वक्त एकदम सरस कलरावे तेना माटे फक्त अड़ी चमचली खांड एट करी देए साथे एक मोटी चमचली खीनू मोण एट करीने बद्दीज बस्तुने लोट मां सार रिते मिक्स करी लाई आने अवये थोड़ु थोड़ु पाणी एट करताजे ने पूरी नो लोट बान्दी लेए तो पूरी नो लोट बान्ती वक्ते एक साथे वधू पड़तु पाणी एट नथी करवानो जो लोट तीलो थाई जसे तो पूरी बराबर नेई फूले तो तमें जोई शेगो छो के मैं लोटने बांधिली देलो छे आने ते आर इतनो मीडियम सोफ्ट छे आर इतनो लोट बंधवामा मारे अड़धा कप थी थोड़ा वधारे पाणी नी चरू पड़ेली छे तो तैयार तैला लोटने ठाकी ने फक्त 10 मिनिट माटेनो रैस्टापी देए तावण पूरीनो लोट बंधाए गयो छे आहिया पूरीना लोट मा आपने मेंदानो लोट एट करेलो छे बज्जार मा जे दाड पूरी मडे छे तेने मेंदाना लोट औने घवना लोट ना कोंबिनेशन थीज बनावा मावे छे मेंदाना लोट थी लोट में एक स्ट्रेची नेस आवे छे औने पूरी मोटी साइज मा वणी शकाई छे साथे मेंदाना लोट थीज पूरी नो स्वाद धाड साथे एकदम सरसावे चे तवे तैयार सहला लोट साथे पूरी ने वणी लईए तो 10 मिनिट थाई गेचे अन्ने अपना लोट एकदम सारी ते सेट थेगयो चे तवे तेमाथी पूरी बनाव माटे एक मीडियम साज नो लुओ लई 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 अन्य हावे तैने पाटला उपर राखी दई अन्य हावे तेनी उपर थोड़ू तेल एट करी दई जिति आपड़े तेनी एकदम सारी ते वणी शाकिये अन्य हावे वेलरणी मदत थी मीडियम थिकन सवाडी पूरी वणी लई लई ये तो अवडी पूरी सारी ते वणैंगे चे अन्य तेनी थिकन समय आर इतनी मीडियम राखेली चे च्ई अवड पूरीने एकदम पत ली वण्सु तो ने बराबट नई फुले पूरी ने तडवा माटे मी या मीडियम गेस नी फ्लेम पर तेलने एकदम सारीते गरम करीली तेलू छे पूरी ने एट करता पहला आपड़े तेलने सारीते गरम करीले वानू छे अवे गरम तेलमा पूरी ने तडवा माटे एट करी देए तो तेलमा पूरी आरितना थोड़ी उपरावे एटले तेने जहारानी मदथी नीचे नी बाजुए थोड़ी प्रेस करता जईये अने पूरी तेल मां आरीतना उपर आवि जाए एटले तेनी उपर गरम तेलने छटकावता जए ठीसित एकदम सारी ते फुली जाए तो अवड़ी एकदम फुले ली पूरी तैयार थेगे छ अने बीजी पूरी ने तड़ी ने बताऊ तो गरम तेल मा पूरी उपर आवे त्यारे तेने जारानी मदथी नीचेनी बाजुए प्रेस करवानी छे अने पची उपर आवे एटले गरम तेल ने छटकावता जेने पूरी एकदम सारी ते फुली जासे तो दाड साथे खावनी मज़ावे तेवी टेस्टी पूरी तयार थेगेचे चेने बनावी एकदम साली तापड़ी एकदम फुलेली पूरी तयार थेगेचे पूरी ने तड़ती वक्ते अपड़े गेसनी फलेम हाई राखवानी छे साथे पूरी एकदम तेल मां उपड़ावे एटले तेनी उपर थोड़ू तेल छटकावता जासू एटले पूरी अंदर से एकदम सारी ते फुली जासे तो घरमागरम पूरी साथे दाडने साव करी लई है तो स्पेशेल मसाला अने ग्रेवी बनानी अमुक टिप साथे एक वर आदाड़ पूरी चोकस्ती ट्राइ करवा जेवी छे स्वादमाते एटली टेस्टी लागे छे के घरना बद्धाने भाव से जो तमने मारी आजनी रेसिपी गमी होए तो मने कमेंट सेक्षिन में जरूर ठीके जो साथे मारा वीडियो ने लाइक अने फ्रेंड्स अने फेमेली में शेयर कर जो अने मारी चैनले सब्सक्राइब करवानू ना बूल सो तो फरी मढ़िये एक नवी रेसिपी साथ है